हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स में अब हम एक फाइव मेंबर्ड चेन जिसमें एक हेट्रोएटम नाइट्रोजन है पायरोल का अध्ययन करेंगे और सर्वप्रथम इसमें पायरोल किस तरह से बनाई जाती है उसके बारे में बात करेंगे, इसके रासायनिक और भौतिक गुणों के बारे में बात करेंगे। पायरोल यह एक अत्यंत ही महत्वपूर्ण पाँच सदस्यों वाला विषम चक्रीय यौगिक है। इसकी यह वलय कई प्राकृतिक यौगिकों, उदाहरण के लिए एल्कलॉइड, क्लोरोफिल, हेमेटिन आदि में पाई जाती है। यह कोलतार एवं बोन ऑयल में भी पाया जाता है। बोन ऑयल में इसका प्रमुख स्रोत भी है। सर्वप्रथम इसको किस तरह से बनाया जाता है, इसकी प्रिपरेशन क्या है, उसके लिए बात करेंगे कि फ्रॉम बोन ऑयल अस्थि तेल को पहले तनुक्षार के साथ धोते हैं जिसमें उसके विद्यमान अम्लीय और अशुद्धियाँ दूर हो जाती हैं। इसके बाद इसे अम्ल के साथ धोया जाता है जिसमें तीव्र क्षारीय अशुद्धियाँ दूर हो जाती है। अंत में इसका प्रभाजी आसवन करते हैं जिसमें 100 से 150 डिग्री सेंटीग्रेड के मध्य उबलने वाले प्रभाज को एकत्र कर लेते हैं और इस प्रकार से पायरोल को पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ गलाकर ठोस पोटेशियम ठोस पोटेशियो पायरोल सॉल्ट प्राप्त कर लेते हैं, जिसका कि स्टीम डिस्टिलेशन करने के बाद में शुद्ध पायरोल प्राप्त होता है। इसी तरह से acetylene C H three triple bond C H three के दो अणु लेकर एन एच थ्री की साथ अमोनिया के साथ इसकी रिएक्शन कराते हैं। एसिटिलीन व अमोनिया के विषम मिश्रण को यदि एक रक्त तप्त नली से प्रभावित किया जाए तो पायरोल का संश्लेषण होता है। अर्थात यहाँ पर दो एसिटिलीन के मॉलिक्यूल और एक एन एच थ्री का मॉलिक्यूल यदि रेड हॉट ट्यूब में से इसको पास किया जाए तो ये पायरोल बन जाता है। इसी तरह से अमोनियम म्यूसेट से भी पायरोल प्राप्त किया जा सकता है। अमोनियम म्यूसेट को ग्लिसरॉल के साथ 200 डिग्री पर इसका डिस्टिलेशन करने पर पायरोल प्राप्त होता है। इसी तरह से सक्सिनेमाइड से भी हम पायरोल प्राप्त कर सकते हैं। सक्सिनेमाइड का जिंक चूर्ण के साथ आसवन करने पर पायरोल बनता है। फ्यूरिन से भी हम पायरोल प्राप्त कर सकते हैं। फ्यूरिन अमोनिया व भाप के मिश्रण को गर्म एल्यूमिना व प्रवाहित करने से पायरोल का औद्योगिक उत्पादन मैन्युफैक्चर किया जाता है। इसी तरह से पालनूर सिंथेसिस में भी हम इस का प्रिपरेशन कर सकते हैं। वन फोर डाई कीटोन को अमोनिया के साथ गर्म करके पायरोल डेरिवेटिव्स प्राप्त किए जा सकते हैं।
नॉरपिरोल सिंथेसिस, यह पायरोल के व्युत्पन्न बनाने के लिए एक सामान्य विधि है। इसमें अल्फ़ा अमीनो कीटोन तथा बीटा कीटोएस्टर के मध्य कंडेंसेशन कराया जाता है, जिससे हमें पायरोल प्राप्त होता है। इसी तरह से हेंश संश्लेषण, इस विधि में भी क्लोरोएसीटोन, बीटा कीटो एस्टर तथा प्राथमिक अमीन को अमोनिया के मध्य संघनन कराया जाता है, जिससे हमें पायरोल प्राप्त होता है। इसके भौतिक गुण इस प्रकार से हैं। यह एक रंगहीन द्रव है जिसका क्वथनांक 131 डिग्री सेंटीग्रेड होता है और यह जल से अल्प विलयशील किंतु एथेनॉल व ईथर के अत्यंत विलयशील होता है। वायु में खुला छोड़ने पर तीव्रता से ऑक्सीडाइज हो जाता है। इसके कारण गहला काला रंग हो जाता है। वह अंत में रेजिन जैसा हो जाता है, जिसका एक महत्वपूर्ण अभिक्रिया यह है कि यदि चीड़ की लकड़ी का टुकड़ा या पाइन स्प्रिट को एचसीएल में भिगोकर पायरोल की वाष्प के संपर्क में लाया जाए तो वह तुरंत लाल रंग का हो जाता है। इस परीक्षण से भी इस यौगिक का नाम पायरोल पड़ा, क्योंकि ग्रीन भाषा में पायरस का अर्थ होता है दहकता लाल और लैटिन भाषा में ओलियम का अर्थ होता है तेल, अर्थात पायरोस प्लस ओलियम, अतः इसका नया नाम पायरोल पड़ा। इसी तरह से स्पेक्ट्रोस्कोपी गुण की बात करें तो इसमें अणुओं के मध्य पाई बंध व आवृत अबंधी इलेक्ट्रॉन अतः sigma star sigma star eta alpha star तीनों प्रकार के अवशोषण के कारण यह अल्ट्रावायलेट क्षेत्र में एक सौ बहत्तर, एक सौ तिरासी, दो सौ ग्यारह और 304 पर उच्च अवशोषण एब्जॉर्प्शन मैक्सिमा दर्शाते हैं। आईआर के क्षेत्र में सी एच और एन एच बंधों में के खिंचाव स्ट्रीनिंग स्ट्रिचिंग के कारण इसका क्रमशः 3000 से 3100 व 3400 से 3500 सेंटीमीटर इनवर्स पर अवशोषण बैंड प्रदर्शित करती है। इसके अतिरिक्त 1590, 1490 और 1400 सेंटीमीटर इनवर्स पर भी अवशोषण बैंड प्राप्त होते हैं, जो एरोमेटिक तत्वों को अभिलक्षणिक अवशोषण बैंड हैं। नाइट्रोजन परमाणु के माइनस आई इफ़ेक्ट के कारण एनएमआर स्पेक्ट्रम में C H double bond proton के के मान और दो एरोमेटिक प्रोटॉन की तुलना में डाउनफील्ड की ओर खिसक जाते हैं तथा माइनस आई इफ़ेक्ट की तुलना में अल्फ़ा परमाणु पर अधिक प्रभावी होता है और ये अल्फ़ा प्रोटॉन के टॉ के मान के से कम होते हैं। इसी तरह से रासायनिक रिएक्शंस की बात करें तो ये अत्यंत यौगिक, यह अत्यंत क्रियाशील यौगिक है और एनिलीन व फिनॉल में सबसे अधिक तीव्रता के साथ वायु में ऑक्सीडाइज होकर काला पड़ जाता है। इसकी कुछ जो रासायनिक अभिक्रियाएँ हैं वो निम्न प्रकार से हैं। पहली यदि हम बात करें तो वो है योगात्मक अभिक्रिया यानी एडिशन रिएक्शन। दूसरी बात करें हम तो यह एम्फोटेरिक नेचर का होता है और यदि हम इसके तीसरे गुण की बात करें तो ये सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस देते हैं। सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के बाद में यह एक्सपांशन ऑफ रिंग भी होता है इसमें और ऑक्सीडेशन भी पायरोल का साथ होता है और वलय की का जो खुलना है, रिंग ओपनिंग है, वो भी इसके साथ होती है। संरचना एवं एरोमेटिसिटी के बारे में भी इसके लिए हम बात करेंगे। अतः नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके केमिकल गुणों के बारे में अलग-अलग अभिक्रियाओं के लिए बात करेंगे, केमिकल रिएक्शंस। भाई, ओ भाई, कहाँ कर रहे हो?
इसमें।